नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, जीवन में कभी-कभी केवल दुश्मन ही नहीं बल्कि आपका भाग्य भी आपको बहुत अधिक परेशान करता है। जब कभी भी इन दोनों चीजों की युति होती है तो आपके समझ में ही नहीं आता है कि इन सभी का समाधान किस प्रकार किया जाए, कहाँ जाएं, किससे मदद मांगे और कैसे बचे इन सभी समस्याओं से। कभी-कभी तो हालात ही ऐसे हो जाते हैं कि निराशा आपके जीवन में घर कर लेती है। सभी प्रकार की समस्याओं को अपने ओर अपनाकर आप हताश हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही उपाय बताएंगे जिससे आप अपने भाग्य को बदल सकते हैं, साथ ही सभी प्रकार के दुश्मनों से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अपने दुश्मनों से कैसे छुटकारा लें और साथ ही अपने जीवन में धन संबंधी सभी समस्याओं का कैसे निराकरण करें। दोस्तों, दुश्मन कई प्रकार के होते हैं। कुछ लोग आपसे पैसे ले लेते हैं लेकिन देते नहीं हैं। कुछ लोग आपको बेवजह ही परेशान करते हैं, तो वहीं कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो जमीन जायदादों से जुड़े हुए मसलों में आपको परेशान करते ही रहते हैं। यही नहीं बल्कि नौकरी या व्यापार, ऑफिस आदि में कार्य करने वाले व्यक्तियों के भी ऐसे दुश्मन होते हैं जो कि उनसे चिढ़ते हैं। दोस्तों, दुश्मनों को शांत करने के लिए, दुश्मनों को हमेशा के लिए बंद करके रखने के लिए, या फिर यूं कहें कि इनके मुख पर ताला लगाने के लिए आप एक छोटा सा प्रयोग करें। इस प्रयोग के लिए आपको बस एक कटोरा पानी ले लेना है, यानी कि किसी भी बड़े बर्तन में, पतीले में, कटोरे में या बड़ी कटोरी में बस आप साफ जल भर लें। जी हाँ दोस्तों, आपको साफ बर्तन लेना है और इसमें स्वच्छ जल भर लेना है और आपको बस एक कोई भी पुराना ताला जो आपके घर में पड़ा हो या फिर आप नए ताले का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उस नए ताले को या पुराने ताले को पानी में डाल करके चाबी से उसे बंद कर दें और बंद करते वक्त आप केवल बजरंगबली का ध्यान करें और उनसे मनोकामना मांगे कि आपके सभी दुश्मन सदैव के लिए शांत हो जाएं, उनके मुख पर ताला लग जाए, उनकी बुद्धि व दिमाग पर ताला लग जाए। बस आपको इतना सा प्रयोग करना है और पूरी रात उस ताले को चाबी के साथ ही बंद हालत में आपको उस पानी में पड़े रहने देना है। अगले दिन सुबह उठकर आपको उस पानी को किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे डाल देना है या फिर किसी भी पौधे में भी डाल सकते हैं, लेकिन उस बंद ताले को आप किसी भी पीपल या बरगद के पेड़ के नीचे उसकी जड़ में थोड़ा सा गड्ढा करके दबा दीजिए।
थोड़ा गहराई दबाएँ ताकि वह ताला कोई भी खोल ना सके। वह ताला जब तक बंद रहेगा तब तक आपके सभी दुश्मन शांत रहेंगे, आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएँगे। उनकी बुद्धि पर एक प्रकार से ताला लग जाएगा। दोस्तों, बजरंग बली का ये प्रयोग इतना सार्थक है कि जिस किसी व्यक्ति ने भी किया है उसके सभी दुश्मनों का अंत स्वतः ही बजरंग बली कर देते हैं। साथ ही दोस्तों, अब बात करते हैं धन कमाने वाले प्रयोग की। इस प्रयोग को करने के लिए आपको क्या करना है? दोस्तों, बस आपको इसके लिए छोटा सा एक नया ताला लेकर के आना है। इस नए ताले को अपने घर में जहां पूजा का मंदिर है वहां पर बैठकर इस पर थोड़ी सी हल्दी व थोड़ा सा कुमकुम लगाकर अपने सिर पर से तीन बार घुमा लें। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में भाग्य को चमकाना या फिर अगर आपका भाग्य साथ ना दे रहा हो तो इसे भाग्य पर लगे हुए ताले के समान ही माना जाता है। जी हाँ, जब भी कभी आपको अपनी किस्मत का यानी कि भाग्य का ताला खोलना हो तो आपको ताले से ही प्रयोग करना चाहिए। इसके लिए आप कोई भी एक नया ताला ले आए, छोटा या बड़ा कोई फर्क नहीं पड़ता है। बस आप एक नया ताला लेकर आए और अपने घर में पूजा के मंदिर में बैठकर एक दीपक जलाएं। दीपक कोई सा भी जलाएं, कैसा भी जलाएं, बस आप इस ताले पर थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा कुमकुम लगाएं और अपने सिर पर से तीन बार घुमा लें। तीन बार घुमा लेने के बाद अपने नजदीक के किसी भी लक्ष्मी या विष्णु मंदिर में जाएं जहां पर केले का पेड़ उपस्थित हो। ऐसे ही मंदिर में जाना है जहां पर केले का पेड़ हो। आपको इस ताले को केले के पेड़ के नीचे छोड़ आना है और छोड़ते वक्त इस ताले को आपको खोल देना है और अपने घर वापस आना है। बस आपको ध्यान इतना रखना है कि आप पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे, वरना आपकी बुरी किस्मत आपका साथ कभी भी नहीं छोड़ेगी। बस आप अपने घर पर ताले को खोलकर वापस आ जाएं। हाथ मुंह धोने के बाद अपने दिन दिनचर्या को नियमित रूप से करें। आपकी किस्मत का ताला कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की आपको देखने को अवश्य मिलेगी। हर प्रकार की किस्मत का ताला तो खुलेगा ही, साथ ही दुश्मनों का भी अंत हो जाएगा। आपके जीवन में जो भी आप मनोकामना रखते हैं धन कमाने की, वे सभी पूरी हो जाती हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।